आए दिन हुडकेशवर परिसर में चोरी की कई मारदात हैं हो रही है ऐसे में हुडकेशवर पुलिस भी चोरों को लगाम लगाने के लिए और उन पर अंकुष पाने के लिए पुरी तरह से काम कर रही है जहां बात करने जा रहे है शहर के हुडकेशवर थाना की जहां पे नाबालिक बच्चे चोरी करते हुए पकड़े गए और उन पे कारवाई ही जारी है वियो हुडकेशवर घर फोड़ी आए दिन हुडकेशर पुलिस थाना शेत्रा अंतरगत कहीं छोटी बड़ी चोरी की घटनाय हो रही है जो हुडकेशर पुलिस के लिए एक चुनोती थी नाबालिक चोर इसकदर चोरी कर रहे थे कि कोई भी उन पर शक नहीं करता था इसका फायदा उठाते हुए नाबालिक चोरों ने हुडकेशर पुलिसर में चार चोरी की घटनाय की है जिससे पुलिसर के नागरी काफी चिंतित थे नागरीकों ने इसकी शिकायत हुडकेशर थाने की वरिष्ट पी आए कवीता इसारकर इनसे की पियाय और उनके टीम ने पुलिसी स्टाइल में नाबालिक आरोपियों को धर्दबोचा तीन दूपईया वहन और एक चार पईया वहन को पुलिस ने अपने कबजे में ले लिया है इस घटना के बारे में वरिष्ट पियाय कवीता इसारकार इन्होंने दीसयां समक्ष जान करे दी है चार पइया था या शोला तरखे चा तीन घर पोड़े या आमी 24 था असा में जाला डिटेक्ट के लिया है तो छेन अंति जाए स्कुलान आपमाला को लेला है तो चार पोड़े आमीं जाला था आमें ड़ी दीटेक्ट के लिला है हुडकेशर पुलिस्थाने की वरिष्ट पी आए कविता इसारकर और उनकी टीम द्वारा किये गए अच्छे काम की परिसर के नागरिक सराना कर रहे हैं हुडकेशर पुलिस्थाने से कैमेरा परसन अकिलेश भारदवाच के साथ संजय मीरे बीसेन न्यूज नागपूर